तो फाइनली सैम्सांग ने मेंटेनेंस मोड का जो फीचर है वो अपने एक और मीटरेंज डिवाइस में रोलाउट करना स्टार्ट कर दिया है तो आज के इस वीडियो के इंदर डीटेल में मैं जानकारी देने वाला हूं तो वीडियो को अंतर तक देखिएगा और लाइक कर आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो फाइनली M42 5G के लिए सैम्सांग ने रिसेंटली एक अपडेट रोलाउट किया है यहाँ पर आप देख सकते हैं अपडेट साइज 411 MB का अपडेट है December 2022 का हमें security patch मिल जाता है तो इसके लिए आपको settings पर जाकर software update चेक करना है और उसके बाद update करना है उसके बाद फिर से settings पर जाना है उसके बाद battery and device के और यहाँ पर हमें maintenance mode का feature दिखने को मिल जाएगा यह एक काफी useful feature है जो कि Android 13 update के बाद काफी सारे devices में Samsung ने rollout नहीं किया है और अब rollout करा है software update के थूँ अगर आपका device में कोई problem आ जाता है तो आप उसे service center ले जाते है तो आपके device में personal data भी रहता है photos, videos रहते हैं, documents रहते हैं तो अगर आप इस option को enable कर दिजेगा maintenance mode को और यहाँ पर pin pattern password आपको set करना होगा और उसके बाद यहाँ पर यह on हो जाएगा और जो भी आपका personal data है वो यहाँ पर show नहीं करेगा सिर्फ जो system के applications हैं वो show करेंगे दोस्तों और जब आपका device repair होके आ जाएगा तो आप इसे off कर दिजेगा और off करते समय वही pin pattern password मांगे जो आपने इसे on करते समय इंटर किया था तो काफी useful feature है और काफी सारे devices में हमें देखने को मिलता है और काफी सारे devices में Samsung software update के थ्रू रोल आउट भी करने वाला है बहुत ही जल्द तो चैनल को subscribe करके bell icon को जरूर से प्रेस कर जेगा ताकि जब भी update आए आपको मेरे चैनल information देखने को मिल जाए तो मैं मिलता हूँ आपसे next video में तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातनम